बच्चों, कक्षा ग्यारहवीं में आपने देखा था कि जब कोई व्यक्ति उत्पादन करता है तो उसे बहुत से साधनों की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें से पाँच साधनों के बारे में हमने जाना था। ये साधन थे भूमि, पूंजी, श्रम, संगठन और साहस। तो क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके पास उत्पादन के ये पाँचों साधन उपलब्ध हो? ऐसा हो भी सकता है कि ये पाँचों साधन किसी एक व्यक्ति के पास उपलब्ध हो, लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो हम कुछ अन्य व्यक्तियों का भी सहयोग ले सकते हैं। यानी इस तरह के किसी उत्पादन कार्य को प्रारंभ करने के लिए हम साझेदारी व्यवसाय को प्रयोग में ला सकते हैं। व्यापार हो, व्यवसाय हो या उद्योग हो, प्रत्येक क्षेत्र में साझेदारी व्यवसाय यानी पार्टनरशिप बिजनेस का अपना एक अलग महत्व है। एक व्यक्ति जब वो अकेला कोई व्यवसाय करता है, यानी कि वो खुद ही अपनी भूमि लगाता है, खुद की पूंजी लगाता है, संगठनकर्ता के रूप में वो कार्य करता है, साहसी भी वो खुद ही होता है और श्रम संबंधी कार्य भी वो खुद कर लेता है। तो ऐसे कंडीशन में हम ये कह सकते हैं कि वो एकल व्यापार का स्वामी है, यानी एकांकी व्यापार कर रहा है। लेकिन कई बार ये देखने को मिलता है कि एकांकी व्यवसायी उतने अच्छे तरीके से कार्य नहीं कर पाता है जितने अच्छे से अगर वो साझेदारी व्यवसाय करता तो उसको लाभ प्राप्त होता। इन्हीं सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए साझेदारी व्यवसाय की उत्पत्ति हुई। तो आज हम पढ़ेंगे इस सब्जेक्ट का फर्स्ट चैप्टर, साझेदारी व्यवसाय। सामान्य शब्दों में तो हम जान चुके हैं कि वास्तव में साझेदारी है क्या। अब आइए देखते हैं कि साझेदारी व्यवसाय क्या है। जैसे कि आप देख रहे हैं, नाम से स्पष्ट हो रहा है, साझेदारी व्यवसाय यानी जिसमें कम से कम दो लोग हों, वो मिलकर आपस में कार्य कर रहे हों। किस तरह का कार्य कर रहे हों? उत्पादन का, या कोई व्यवसाय कर रहे हो, या कोई व्यापार कर रहे हो। अगर हम भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अनुसार साझेदारी व्यवसाय को बहुत अच्छे से समझना चाहें तो हम इसकी एक परिभाषा को देखेंगे।
भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अंतर्गत साझेदारी की जो परिभाषा दी गई है, इसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि साझेदारी दो या दो से अधिक व्यक्तियों का एक ऐसा समूह है जिसमें वे आपस में मिलकर कोई ऐसा कार्य कर रहे हों जो उनके द्वारा या उन सब के द्वारा फर्म के लिए चलाया जा रहा हो। इस परिभाषा को जब हम ध्यान से देखते हैं तो हमको समझ में आता है कि साझेदारी व्यवसाय में कम से कम दो लोगों का होना जरूरी है। अब अगर हम इसकी विशेषताओं पर एक नज़र डालें तो हम साझेदारी के अर्थ को और अच्छे से समझ पाएंगे। साझेदारी व्यवसाय की सबसे पहली विशेषता यह है कि एक अनुबंध है, यानी समझौता है। अनुबंध या समझौता किसी ऐसे व्यवसाय को चलाने के लिए किया जाता है जिसके लिए वो दोनों ही पक्षकार या दो से अधिक व्यक्ति अगर हैं तो वे सब आपस में सहमत हैं। ये अनुबंध या समझौता लिखित भी हो सकता है और मौखिक भी, लेकिन वास्तव में देखा जाए तो कानूनन और सुचारू व्यापार संचालन दोनों ही दृष्टिकोण से लिखित अनुबंध या लिखित समझौता काफी प्रभावी माना जाता है। यहाँ हम देखते हैं कि साझेदारों की जो संख्या है वो भी कंपनी अधिनियम के अंतर्गत निश्चित कर दी गई है। जैसे कि हम देख रहे थे कि कम से कम दो साझेदारों का होना जरूरी है और अनुबंध के अंतर्गत भारतीय साझेदारी अधिनियम यह भी कहता है कि अधिकतम 50 साझेदार होने चाहिए। इससे अधिक अगर साझेदार हैं तो वो साझेदारी व्यवसाय अवैध माना जाएगा। यहाँ अगर हम बात करें व्यवसाय की, तो अगर साझेदारी की गई है तो उसका कोई निश्चित उद्देश्य होना चाहिए, यानी कोई निश्चित व्यवसाय होना चाहिए जिस व्यापार के या जिस व्यवसाय के संचालन के लिए साझेदारी अनुबंध किया जा रहा है। एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता है लाभ विभाजन, क्योंकि जब साझेदारी व्यवसाय प्रारंभ किया जाएगा तो उसमें बहुत से साझेदार आपस में पूंजी लगाएंगे और व्यवसाय प्रारंभ करेंगे। तो इस प्रकार जब व्यवसाय में लाभ होगा तो वो जितने साझेदार जिन्होंने उसमें पूंजी लगाई है सबको उनका हिस्सा मिलना चाहिए। अब बात यहाँ ये आती है कि कितना हिस्सा किसको मिले, यानी किस अनुपात में लाभ हानि का विभाजन किया जाए।
तो साझेदारी समझौता जब किया जाता है तो उसके अंतर्गत यह भी निर्धारित किया जाना जरूरी होता है कि व्यवसाय में जो भी लाभ होगी या हानि होगा वो सभी साझेदारों में किस अनुपात में बांटा जाएगा। साझेदारी व्यवसाय की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि प्रत्येक साझेदार साझेदारी व्यवसाय के एजेंट के रूप में कार्य करता है। साथ ही जो उनका दायित्व तो होता है वो असीमित होता है, यानी कि उन्होंने जो पूंजी लगाई है व्यवसाय में, केवल उस पूंजी तक ही सीमित ना होते हुए उनकी निजी संपत्ति से भी अगर जरूरत पड़ती है कभी फर्म को तो हिस्सा लिया जा सकता है फर्म के कर्तव्यों को पूरा करने के लिए। यही कारण है कि ये माना जाता है कि प्रत्येक साझेदारी व्यवसाय में साझेदारों का दायित्व असीमित होता है। एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि सभी साझेदारों को पूंजी ही लगाना है ऐसा कोई जरूरी नहीं है, क्योंकि हमने देखा था कि उत्पत्ति के बहुत से साधनों में पूंजी भी एक महत्वपूर्ण साधन है। हो सकता है कि कोई एक ऐसा साझेदार है जिसके पास पूंजी है तो वो पूंजी लगा सकता है, कोई प्रबंधक का कार्य बहुत अच्छे से जानता है तो वो प्रबंधक का कार्य कर सकता है, किसी साझेदार के पास भूमि उपलब्ध है तो वो भूमि लगा सकता है। तो ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि पूंजी लगाने के बाद ही वो साझेदार कहलाएगा और फर्म के लाभ या हानि में उसको हिस्सा मिलेगा। एक महत्वपूर्ण विशेषता इसकी ये है कि प्रत्येक साझेदार जो भी फर्म में किसी न किसी रूप में साझेदार होता है, चाहे वो पूंजी लगाए या श्रम दे, प्रबंधकीय कार्य करे, वे सभी फर्म के सदस्य की पात्रता को प्राप्त करते हैं, यानी सभी फर्म के सदस्य माने जाते हैं। साथ ही यहाँ हम ये भी देखते हैं कि फर्म का जो नाम होता है वो निश्चित किया जाता है। जैसे कि हमने वाणिज्य विषय में भी देखा था कि जब कोई व्यापार, व्यवसाय या उद्योग स्थापित किया जाता है तो इनके जो अलग-अलग संलेख होते हैं, इनके अधिनियमों के अंतर्गत उस फर्म का नाम निर्धारित किया जाना जरूरी होता है। बिल्कुल वैसे ही साझेदारी व्यवसाय का कोई ना कोई नाम निश्चित किया जाना, निर्धारित किया जाना और फिर उसको रजिस्टर्ड किया जाना जरूरी होता है। व्यवसाय संचालन की अगर हम बात करें तो सभी साझेदार व्यवसाय के संचालन में हिस्सा ले सकते हैं, लेकिन ये कहना भी गलत होगा कि सभी साझेदार व्यवसाय का संचालन करेंगे। हो सकता है कि सभी साझेदारों में कुछ साझेदार ऐसे हों जो व्यवसाय का प्रत्यक्ष रूप से संचालन करते हों और बाकी जो साझेदार हों वो अपनी उनका जो, उनकी जो साझेदारी है वो किसी भूमि या अन्य किसी अस्थायी या स्थायी संपत्ति के रूप में बनी रहती है।
तो साझेदारी की इन विशेषताओं के आधार पर हम और अच्छे से समझ सके हैं कि वास्तव में साझेदारी व्यवसाय है क्या। अब हम देखते हैं साझेदारी का जब हम व्यवसाय प्रारंभ करते हैं तो अधिनियम 1932 के अंतर्गत कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रलेखों का प्रयोग हमको करना होता है। इन महत्वपूर्ण प्रलेखों में जो सबसे पहला प्रलेख आता है उसे हम कहते हैं साझेदारी संलेख, यानी कि पार्टनरशिप डीड। साझेदारी संलेख एक बहुत साधारण सा प्रपत्र होता है जिसमें उन सभी नियमों का उल्लेख कर दिया जाता है जिनको फॉलो करते हुए हम साझेदारी व्यवसाय का संचालन करेंगे। यानी कि साझेदारों की संख्या कितनी होगी, किस तरह से वो लाभ हानि का विभाजन करेंगे और बहुत सारे नियम। आइए इन बिंदुओं के आधार पर हम देखते हैं कि कौन-कौन से वो मैटर हैं जिनको साझेदारी संलेख में लिखा जाना जरूरी होता है। सबसे पहले हम लिखते हैं फर्म का नाम और पता। उसके बाद इसमें हम अंकित करते हैं व्यापार का क्षेत्र, किस क्षेत्र तक उसका व्यापार रहेगा। साझेदारों के नाम और पते, इस साझेदारी व्यवसाय में कितने साझेदार हैं, उनके क्या नाम है और उनका रेसिडेंशियल एड्रेस क्या है। उसके बाद हम देखते हैं कि साझेदारों की पूंजी क्या है। जितने भी साझेदार हैं उनमें से अलग-अलग साझेदारों ने कितनी कितनी पूंजी व्यवसाय में लगाई है, इसका भी स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। साझेदारी की अवधि कितनी है, क्योंकि जब हम इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाएंगे तो हम देखेंगे कि स्पष्ट रूप से उल्लेख रहेगा कि अमुक साझेदारी इतने वर्ष के लिए स्थापित की गई। तो यहाँ पर साझेदारी संलेख में ये मेंशन करना बहुत जरूरी होता है कि साझेदारी का जो जीवन काल है, समयावधि है, वो कितना है। इसके साथ हम इसमें एंट्री करेंगे नए साझेदारों के प्रवेश की, क्योंकि ये पूरा का पूरा साझेदारी व्यवसाय अधिनियम 1932 के अंतर्गत चलेगा। इस अधिनियम में साझेदारी के प्रारंभ से लेकर साझेदारी के अंत तक किन किन नियमों का पालन किया जाएगा, इसका पूरा का पूरा उल्लेख आपको मिलेगा। इसी के अंतर्गत हम देखेंगे कि वो कौन-कौन से नियम हैं जिनको फॉलो करते हुए हम फर्म में नए साझेदारों को प्रवेश देंगे। तो इस बात का उल्लेख भी साझेदारी संलेख में किया जाना जरूरी होता है। साथ ही हम यहाँ पर देखते हैं कि फर्म का व्यवसाय क्या होगा, किस प्रकृति का वो व्यवसाय है, आ, किस वस्तु से संबंधित वो व्यवसाय है, इसका भी स्पष्ट उल्लेख किया जाना जरूरी है।
फिर एक महत्वपूर्ण बात यह आती है कि पूंजी पर ब्याज, क्योंकि फर्म में साझेदारों ने पूंजी लगाई है तो एक तो उनको लाभ मिलेगा, लेकिन साथ-साथ अगर किसी साझेदार ने अतिरिक्त पूंजी लगाई है, यानी उनका जो हिस्सा है वो तो उन्होंने पूंजी के रूप में फर्म को दिया है, लेकिन हो सकता है किसी कारणवश किसी साझेदार ने फर्म को एक्स्ट्रा कुछ मनी दिया है, कैपिटल के रूप में उसने दिया है, तो वह एक्स्ट्रा अमाउंट जो किसी साझेदार ने दिया है उस पर उसको पूंजी पर ब्याज भी मिलना चाहिए। तो उसकी दर क्या होगी, इसका उल्लेख साझेदारी संलेख में किया जाना जरूरी है। और बिल्कुल इसी तरह आहरण पर ब्याज का उल्लेख भी किया जाना जरूरी है। आहरण के बारे में हमने पिछले अध्यायों में बहुत अच्छे से पढ़ा है कि ये क्या होता है, किस प्रकार से जब एक साझेदार अपने फर्म के हिस्से में से फर्म की जो राशि है उसमें से अगर वो निजी प्रयोग के लिए राशि का आहरण करता है, यानी निजी प्रयोग के लिए अगर वो राशि निकालता है तो वो आहरण माना जाता है और ऐसी कंडीशन में उसको कुछ निश्चित दर से फर्म को ब्याज देना पड़ता है। तो वो निश्चित दर क्या होगी, इसका भी निर्धारण साझेदारी संलेख में किया जाता है। साथ ही यहाँ पर हम देखते हैं कि लाभ हानि विभाजन किस अनुपात में किया जाएगा। ये सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा होता है एक साझेदारी व्यवसाय के संचालन का, कि पूरे साझेदारी व्यवसाय के संचालन में एक वित्तीय वर्ष में जो लाभ हुआ वो किस अनुपात में विभिन्न साझेदारों में वितरण किया जाए। इसके अपने बहुत सारे अधिनियम के अंतर्गत नियम बनाए गए हैं जिनको हम आगे आने वाले अध्याय में बहुत विस्तार से पढ़ेंगे। तो क्या अनुपात होगा लाभ हानि के विभाजन का, ये निर्धारित, ये निश्चित किया जाना साझेदारी संलेख में आवश्यक होता है। और इसके साथ-साथ हम वेतन और कमीशन, यानी अगर कोई साझेदार प्रबंधकीय कार्य कर रहा है, मैनेजर के रूप में अगर कार्य कर रहा है, तो उसको फर्म से कितनी सैलरी दी जाएगी ये पूर्व निश्चित होना चाहिए और इसका स्पष्ट उल्लेख साझेदारी संलेख में किया जाना चाहिए। अगर कोई साझेदार फर्म को ऋण देता है, लोन देता है, तो उस लोन पर जो साझेदार को ब्याज मिलना चाहिए उसका प्रतिशत क्या होगा, इसका भी स्पष्ट उल्लेख कर देना चाहिए साझेदारी संलेख में। साथ ही ख्याति का अगर मूल्यांकन किया जाएगा, गुडविल की वैल्यूएशन अगर की जाती है तो वो किस मेथड से की जाएगी। आगे के अध्यायों में हम बहुत विस्तार से देखेंगे कि फर्म की ख्याति के मूल्यांकन की बहुत सारी विधियाँ होती हैं, किन विधियों का प्रयोग करेंगे, कैसे हम गुडविल कैलकुलेट करेंगे, इसका पूरा पूरा जो विवरण होता है वो साझेदारी संलेख में दिया जाना चाहिए।
साथ ही कुछ महत्वपूर्ण बातें और हैं, जैसे कि साझेदारी का समापन। हमने देखा कि भारतीय साझेदारी अधिनियम 1932 के अंतर्गत फर्म प्रारंभ कैसे होगी और समाप्त कैसे होगी, ये पूरे के पूरे कानून के अंतर्गत इनका कार्य पूरे के पूरे इस कानून के अंतर्गत साझेदारी का कार्य किया जाता है। तो समापन के कौन-कौन से नियम होंगे और किस कंडीशन में फर्म को समाप्त किया जाएगा या समाप्त मान लिया जाएगा, इसका भी स्पष्ट उल्लेख साझेदारी संलेख में होना चाहिए। और साथ में एक महत्वपूर्ण बात कि अगर फर्म में संचालन के दौरान किसी प्रकार का कोई विवाद हो जाता है तो उस विवाद का निपटारा कहाँ किस प्रकार किया जाएगा, किस न्यायालयीन क्षेत्र के अंतर्गत किया जाएगा, इसका भी स्पष्ट उल्लेख साझेदारी संलेख में किया जाना चाहिए। तो ओवरऑल अगर हम साझेदारी संलेख पर एक नज़र डालते हैं तो हम देखते हैं कि ये एक ऐसा प्रपत्र है जिसके अंतर्गत व्यवसाय के प्रारंभ से लेकर व्यवसाय को समाप्त करने के सारे नियम साझेदारी व्यवसाय को प्रारंभ करने के पूर्व ही बता दिए जाते हैं। इसीलिए साझेदारी संलेख को साझेदारी व्यवसाय का सबसे महत्वपूर्ण संलेख माना जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो साझेदारी संलेख है ये लिखित भी हो सकता है और मौखिक भी हो सकता है, लेकिन जहाँ पर न्यायालयीन विवाद की स्थिति बनती है वहाँ लिखित संलेख को ही महत्व दिया जाता है। इसलिए साझेदारी व्यवसाय के अंतर्गत लिखित साझेदारी संलेख का रखा जाना ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो आपने देखा कि किस प्रकार हम साझेदारी संलेख का निर्माण करते हैं और उसके अंतर्गत हम किन-किन बातों का वर्णन करते हैं। अब हमने ये तो देखा कि साझेदारी संलेख किसी भी साझेदारी व्यवसाय का एक महत्वपूर्ण प्रलेख है और इसको रखा जाना या बनाया जाना किसी भी साझेदारी संस्था के लिए बहुत जरूरी है। लेकिन अगर कोई साझेदारी फर्म इस संलेख को ना बनाए या साझेदारी फर्म किसी इस संलेख को ना रखे अपने फर्म में, तो फिर इसके अंतर्गत इतने सारे जो नियम दिए गए हैं उनको कैसे हम उनको फॉलो करेंगे। कुल मिलाकर एक प्रश्न ये भी उठता है कि अब अगर फर्म में साझेदारी संलेख नहीं है तो किन नियमों का पालन करते हुए हम फर्म का संचालन करेंगे। तो आइए एक नज़र डालते हैं उन नियमों पर जिनको फॉलो करते हुए हम साझेदारी संलेख के अभाव में एक फर्म का संचालन करेंगे।
तो सबसे पहली और महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर किसी साझेदारी व्यवसाय में साझेदारी संलेख का अभाव है तो ऐसी कंडीशन में व्यवसाय के संचालन में भाग लेने का अधिकार, अगर हम अधिकार की बात करें तो सभी साझेदार जितने उस फर्म में साझेदार हैं सभी को व्यवसाय के संचालन में भाग लेने का बराबर अधिकार होगा। ऐसे ही अगर हम बात करें कर्तव्यों को पूरा करने की, यानी काम करने की फर्म में, तो फर्म के जो कार्य हैं वो सभी साझेदारों के द्वारा किए जाएँगे, यानी सभी साझेदार फर्म का कार्य करने के लिए अधिकारी होंगे। साथ ही अगर हम बात करें मत प्रकट करने की, जैसे मान लीजिए साझेदारी व्यवसाय के संचालन के दौरान आ, किसी प्रकार का कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना हो मताधिकार के आधार पर, तो सभी साझेदारों को बराबर अपना मत प्रकट करने का अधिकार होता है, चाहे साझेदारी संलेख ना हो तो भी। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये देखने को मिलती है कि अगर कोई ऐसा निर्णय लेना हो जिससे व्यवसाय की पूरी प्रकृति ही परिवर्तित हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में फिर साझेदारी संलेख का होना आवश्यक है। यहाँ पर फिर सभी साझेदार अपने मत प्रकट नहीं कर सकेंगे। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पे ये भी आती है कि समय-समय पर अगर साझेदार चाहें तो हिसाब किताब के बहियों का निरीक्षण कर सकते हैं, चाहे फर्म में साझेदारी संलेख हो या ना हो। यानी साझेदारी संलेख के अभाव में भी सभी साझेदारों को हिसाब किताब की बहियों का निरीक्षण करने का समान अधिकार प्राप्त होता है। संलेख के अभाव में अगर लाभ हानि वितरण की हम बात करें तो जैसे कि हमने पहले देखा कि किस अनुपात में लाभ हानि का विभाजन करना है, ये साझेदारी संलेख में लिखा हुआ होना चाहिए। लेकिन मान लीजिए कि साझेदारी संलेख है ही नहीं, साझेदारी फर्म ने बनाया ही नहीं, तो ऐसी कंडीशन में स्पष्ट रूप से ये मान लिया जाता है कि लाभ हानि का जो विभाजन होगा वो समान अनुपात में, बराबर अनुपात में किया जाएगा। एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर यह आती है कि ब्याज की जो स्थिति बनती है, पूंजी पर ब्याज, आहरण पर ब्याज या ऋण पर ब्याज, तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि पूंजी पर जो ब्याज होता है वो नहीं दिया जाता। जिसे हमने देखा कि अगर कोई साझेदार अतिरिक्त पूंजी लाता है। वैसे ही अगर हम पारिश्रमिक की बात करें तो यदि फर्म में साझेदारी संलेख नहीं है तो पारिश्रमिक पाने का अधिकार किसी भी साझेदार को नहीं होगा।
साथ ही यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात हम ये भी देखते हैं कि अगर किसी साझेदार ने फर्म में अतिरिक्त पूंजी लगाई है, यानी कि फर्म के साझेदारों की जो पूंजी है वो पूर्व निश्चित है कि वो साझेदारी फर्म के संचालन के लिए किस किस अनुपात में पूंजी देंगे। इसके अतिरिक्त अगर कभी जरूरत पड़ने पर किसी साझेदार ने फर्म को अतिरिक्त पूंजी दी है तो साझेदारी संलेख में जो नियम लिखे गए हैं उनके अनुसार उसको एक निश्चित प्रतिशत पर ब्याज प्राप्त करने का अधिकार है। लेकिन अगर साझेदारी संलेख नहीं है तो इस तरह से किसी साझेदार के द्वारा लाई गई अतिरिक्त पूंजी पर किसी भी प्रकार का ब्याज उसको प्राप्त नहीं हो सकेगा। अगर हम बात करें यहाँ पर क्षतिपूर्ति की, तो यहाँ अगर किसी साझेदार को किसी भी प्रकार की क्षतिपूर्ति साझेदारी फर्म के संचालन के दौरान हुई है तो इस कंडीशन में उसको क्षतिपूर्ति पाने का पूरा अधिकार होगा, भले ही साझेदारी संलेख का वहाँ पर अभाव हो। अगर उसकी लापरवाही के कारण किसी प्रकार की क्षतिपूर्ति फर्म को होती है तो ऐसी कंडीशन में वो साझेदार जिसकी लापरवाही के कारण फर्म को हानि हुई, वो पूरा का पूरा उस क्षतिपूर्ति को देने का उत्तरदायित्व रखता है, चाहे साझेदारी संलेख हो या ना हो। यहाँ पर हम एक महत्वपूर्ण बात देखते हैं कि फर्म की जो संपत्ति होती है उसका उल्लेख कई बार साझेदारी संलेख के नियमों के अंतर्गत विभिन्न साझेदार अपने उपयोग के लिए भी करते हैं, लेकिन अगर साझेदारी संलेख नहीं है तो इस तरह से फर्म की किसी भी संपत्ति का उपयोग कोई भी साझेदार निजी कार्य के लिए नहीं कर पाएगा, यानी फर्म की जो संपत्ति होगी उसका प्रयोग केवल साझेदारी फर्म के कार्यों में ही किया जाएगा। साथ ही यहाँ पर हम ये भी देखेंगे कि अर्जित लाभ का जो हिसाब है वो किस तरह से देना है, यानी किन किन लाभों का हिसाब यहाँ पर देना पड़ेगा साझेदारों को। तो एक तो महत्वपूर्ण बात यह है कि फर्म की संपत्ति से या उस संपत्ति के क्रय विक्रय से या उसके प्रयोग से अगर किसी भी प्रकार का लाभ फर्म को होता है तो उसका हिसाब किताब सभी साझेदारों को दिया जाना जरूरी होता है। यहाँ पे हम ये देखते हैं कि अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो जाए तो क्या होगा। अब जैसे कि पहले हमने देखा था कि साझेदारी संलेख में ये स्पष्ट लिखा रहेगा कि साझेदारी फर्म का समापन किन किन नियमों के अंतर्गत किया जाएगा।
यहाँ पर क्योंकि साझेदारी संलेख है ही नहीं, हमने उसमें कुछ नियम ही नहीं लिखे हैं, तो ऐसी कंडीशन में अगर किसी साझेदार की मृत्यु हो जाती है तो स्वतः ही उसकी जो साझेदारी है वो अपने आप ही समाप्त मान ली जाएगी। और अगर हम बात करें अधिकार के हस्तांतरण की, जैसे कि हम देखते हैं कि अगर कोई पार्टनर उस फर्म से हटना चाहे तो वो स्वयं हट जाता है और किसी भी अपने अधिकृत व्यक्ति को फर्म में साझेदार बना देता है। लेकिन अगर साझेदारी संलेख नहीं है तो ऐसी कंडीशन में वो अपने अधिकार का हस्तांतरण नहीं कर पाएगा। और साथ ही अगर निर्णय की अगर हम बात करें, जैसे कि हमने देखा कि साझेदारी संलेख में इस बात का स्पष्ट उल्लेख रहता है कि अगर किसी भी प्रकार की कोई विवादित स्थिति उत्पन्न हो जाती है फॉर्म में तो कैसे निर्णय लिया जाए। लेकिन अगर संलेख है ही नहीं तो हमको ध्यान रखना है ऐसी कंडीशन में बहुमत के द्वारा निर्णय लिया जाएगा। फॉर्म के जितने भी साझेदार हैं उनमें जो मेजॉरिटी जहाँ पर रहती है, बहुमत जहाँ पर रहता है किसी मैटर पे, तो उसके आधार पर फर्म में किसी भी विवाद की स्थिति में निर्णय लिया जा सकता है। तो ये वो सारे नियम थे जो तब लागू होंगे जब हम आ, साझेदारी संलेख का निर्माण किए बिना ही साझेदारी व्यवसाय का संचालन करना प्रारंभ कर देते हैं। अब ये तो बात थी कि किन-किन नियमों को हम फॉलो करते हुए साझेदारी व्यवसाय का संचालन करेंगे। एक तो हम प्रारंभ कैसे करेंगे, संचालन कैसे करेंगे और समापन कैसे करेंगे, ये सारे नियम हमने इसके अंतर्गत पढ़े। लेकिन जब हम इस साझेदारी व्यवसाय का संचालन करेंगे तो इसमें हम किन-किन लेखों का निर्माण करेंगे, ये महत्वपूर्ण बात है। जब हम साझेदारी व्यवसाय के लेखों के बारे में जानेंगे तो यहाँ हम देखेंगे कि सबसे पहले हमको यहाँ पर लाभ हानि नियोजन खाता यानी कि profit and loss appropriation account बनाना होगा। लाभ हानि नियोजन खाता एक ऐसा अकाउंट, ऐसा खाता है जिसके अंतर्गत हम फर्म के जो प्रारंभिक लेखे होते हैं, जिसके बारे में हमने साझेदारी संलेख में पढ़ा, उन सभी का एक विवरण जो है वो हम लाभ हानि नियोजन खाते में लिख देते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा कि साझेदार को पूंजी पर कितना ब्याज प्राप्त होगा, आहरण पर ब्याज का प्रतिशत क्या होगा, ऋण पर ब्याज का प्रतिशत क्या होगा और किस अनुपात में लाभ हानि का विभाजन किया जाएगा।
इन सभी बातों को हम एक प्रारूप के अंतर्गत लाभ हानि नियोजन खाते में लिख देते हैं। ओवरऑल हम देखें तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण खाता है जिसके अंतर्गत हम उस लाभ या हानि का, को कैलकुलेट करते हैं, उस लाभ या हानि की गणना करते हैं जिसको हम साझेदारों में हमको जो वितरित करना होता है। तो क्योंकि ये एक बहुत महत्वपूर्ण खाता है तो आइए हम पहले इसके प्रारूप पर एक नजर डालें, किस प्रकार हम इसका निर्माण करेंगे।
लाभ हानि नियोजन खाते का प्रारूप 31 दिसंबर को समाप्त होने वाले वर्ष के लिए। इस प्रारूप में आप देख रहे हैं दो पक्ष हैं, डेबिट और क्रेडिट, जिसमें डेबिट पक्ष में हम कुछ प्रविष्टियाँ करेंगे। शेष लाया गया बैलेंस ब्रॉड डाउन लॉस अगर है तो हम डेबिट में लिखेंगे, और अगर प्रॉफिट है तो हम इस प्रारूप के क्रेडिट साइड में लिखेंगे शेष लाया गया लाभ, बैलेंस ब्रॉड डाउन प्रॉफिट। वैसे ही पूंजी पर ब्याज की गणना करने के पश्चात, क्योंकि पूंजी पर ब्याज साझेदार को देय होगा, इसलिए हम पूंजी पर ब्याज को लाभ हानि नियोजन खाते के डेबिट साइड में लिखेंगे। पूंजी पर ब्याज से इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, जितने भी साझेदार हैं, जैसे मान लीजिए दो साझेदार हैं तो अ और ब दोनों को दी गई पूंजी पर ब्याज की राशि को हम इनर कॉलम में लिखेंगे और दोनों का टोटल हम आउटर कॉलम में राशि के अंतर्गत लिख देंगे। वैसे ही अगर किसी साझेदार को वेतन या कमीशन दिया जा रहा है तो हम इस प्रारूप के डेबिट साइड में वेतन एवं कमीशन मद के अंतर्गत लिख देंगे, सैलरी एंड कमीशन। और जिस भी साझेदार को वेतन एवं कमीशन दिया गया है उनकी राशि हम उनके नाम के सामने इनर कॉलम में लिखेंगे और टोटल हम अमाउंट आउटर कॉलम में लिख देंगे। इसी प्रकार अगर किसी साझेदार द्वारा ऋण दिया गया है तो उसको दी जाने वाली ऋण पर ब्याज यानी इंटरेस्ट ऑन लोन की अमाउंट को हम लाभ हानि नियोजन खाते के डेबिट साइड में लिख देंगे। फर्म में अगर किसी प्रकार का कोई खर्च किया गया है तो अन्य फर्म के खर्च मदों के अंतर्गत हम उसको लाभ हानि नियोजन खाते के डेबिट साइड में लिख देंगे। वैसे ही अगर आहरण पर ब्याज की स्थिति बनती है तो क्योंकि आहरण पर ब्याज फर्म को प्राप्त होगा, इसलिए उसको हम लाभ हानि नियोजन खाते के क्रेडिट साइड में लिख देंगे आहरण पर ब्याज खाता को। और जिस भी साझेदार के द्वारा जितनी भी आहरण की राशि पर ब्याज प्राप्त हुई है उसे हम इनर कॉलम में लिख देंगे और टोटल आउटर कॉलम में लिख देंगे।
इन मदों को लिखने के बाद हम लाभ हानि नियोजन खाते का शेष ज्ञात करेंगे। अगर ये शेष क्रेडिट बैलेंस आता है, यानी समाकलन शेष आता है, तो ये लाभ माना जाएगा और लाभ हानि नियोजन खाते के डेबिट साइड में लाभ मानकर लिख दिया जाएगा, profit transfer to capital account, क्योंकि लाभ की ये राशि साझेदारों के पूंजी खाते में स्थानांतरित कर दी जाएगी। या अगर हम स्थायी पूंजी पद्धति से बनाते हैं तो इसे हम पूंजी खाते में स्थानांतरित कर देंगे। इसी तरह से अगर लाभ हानि नियोजन खाते का डेबिट बैलेंस आता है, यानी कि विकलन शेष आता है, तो ये राशि हानि मान ली जाएगी और इसको हानि मानकर हम लाभ हानि नियोजन खाते के क्रेडिट में लिखेंगे और इस हानि की राशि को हम साझेदारों के पूंजी या चालू खाते में स्थानांतरित कर देंगे और इस तरह से लाभ हानि नियोजन खाता बंद हो जाएगा।
तो आपने देखा कि किस प्रारूप के अंतर्गत हम लाभ हानि नियोजन खाते का निर्माण करेंगे और इस खाते को बना लेने के पश्चात हम साझेदारी संलेख में दिए गए नियमों के अंतर्गत लाभ या हानि का विभाजन साझेदारों में करेंगे। और अगर साझेदारी संलेख नहीं है तो इस खाते में जो भी अमाउंट बैलेंस आ रही है, चाहे वो लाभ के रूप में आए या हानि के रूप में आए, हम उनका विभाजन समान अनुपात में सभी साझेदारों को कर देंगे। अब हमने ये देखा कि लाभ हानि नियोजन में हमने सभी प्रारंभिक प्रविष्टियाँ कर दी हैं और हमने उस लाभ या हानि को ज्ञात कर लिया है जिसका वितरण हमको साझेदारों को करना है। अब इस लाभ हानि की एंट्री, इस विभाजित लाभ हानि की एंट्री हम कहाँ करेंगे? तो इसके लिए हम निर्माण करेंगे साझेदारों के पूंजी खाते की। अब साझेदारों का पूंजी खाता भी उतना ही महत्वपूर्ण है जितना लाभ हानि खाता था, क्योंकि साझेदारों के पूंजी खाते का निर्माण करने के पश्चात हम उस अमाउंट को प्राप्त कर लेंगे जिसके आधार पर हम साझेदारों के बैलेंस शीट का निर्माण करेंगे या बैलेंस शीट को क्लोज करते समय हम इस सारी अमाउंट को उसमें लिखेंगे। अब अगर हम बात करें साझेदारों के पूंजी खाते के निर्माण की, तो साझेदारों का पूंजी खाता हम दो विधियों के आधार पर निर्मित करेंगे यहाँ पर, जिसमें पहली विधि होगी स्थिर पूंजी पद्धति और दूसरी विधि होगी परिवर्तनशील पूंजी पद्धति, फिक्स्ड इंस्टॉलमेंट मेथड और फ्लक्चुएटिंग मेथड।
पहली पद्धति की अगर हम बात करें फिक्स्ड कैपिटल मेथड की, तो इस पद्धति का प्रयोग हम तब करते हैं जब फर्म में साझेदारों के द्वारा लाई गई जो पूंजी होती है वो प्रारंभ से लेकर अंत तक निश्चित होती है, यानी कि स्थिर होती है। और परिवर्तनशील पूंजी पद्धति यानी फ्लक्चुएटिंग मेथड का प्रयोग हम तब करते हैं जबकि पूंजी की राशि परिवर्तित होती रहती है समय के अनुसार। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्थायी पूंजी पद्धति जो है उसका निर्माण हम किस प्रकार करते हैं। स्थायी पूंजी पद्धति के प्रारूप को देखने से पहले हम ये जान लें कि किस कंडीशन में हमको स्थायी पूंजी पद्धति का प्रयोग करना होता है। तो हमने देखा कि पूंजी अगर स्थिर है तो हम स्थायी पूंजी पद्धति का प्रयोग करेंगे और ऐसी कंडीशन में हम इसमें दो खातों का निर्माण करेंगे, एक साझेदारों का पूंजी खाता और दूसरा साझेदारों का चालू खाता। यहाँ पर हम साझेदारों का पूंजी खाता अलग से इसलिए बना लेते हैं क्योंकि साझेदारों की पूंजी जो है वो स्थिर है, फिक्स है, इसमें किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होता है। और इसके साथ में हम चालू खाता इसलिए बनाते हैं ताकि हमको ये पता चल पाए कि अलग-अलग साझेदारों के हिस्से में पूंजी की राशि कितनी है, पूंजी पर ब्याज की राशि क्या है, अगर उन्होंने किसी प्रकार का आहरण किया है तो आहरण की राशि क्या है, आहरण पर ब्याज का प्रतिशत जो है उसके आधार पर आहरण पर ब्याज की राशि क्या है। हो सकता है उन्होंने किसी प्रकार का ऋण दिया हो कंपनी को, तो ऐसी कंडीशन में ऋण की राशि, ऋण का जो ब्याज है उसकी राशि क्या है। और लास्ट में फिर हम ये निकाल लेते हैं कि अलग-अलग साझेदारों के हिस्से में पूंजी खाते का जो शेष है वो क्या है। तो इस तरह से हम दो खातों का निर्माण तब करते हैं जब पूंजी स्थिर हो। और अगर हम बात करें परिवर्तनशील पूंजी पद्धति की, तो बहुत आसान तरीका अगर हम देखें कि ये जो हमने स्थायी पूंजी खाता देखा और चालू पूंजी खाता देखा, इन दोनों को अगर हम मर्ज कर दें तो ऐसी कंडीशन में ये बन जाता है परिवर्तनशील पूंजी खाता। यानी परिवर्तनशील पूंजी खाते का जब हम प्रारूप देखेंगे तो हमको ये पता चलेगा कि एक ही खाते के अंतर्गत हम साझेदारों के द्वारा लाई गई पूंजी, पूंजी पर ब्याज, आहरण की राशि, आहरण पर ब्याज, ऋण पर ब्याज, ऋण की राशि, सबका उल्लेख हम एक ही खाते में कर लेते हैं। तो आइए इसको और अच्छे से समझने के लिए हम स्थिर पूंजी पद्धति में दो खाते यानी पूंजी खाता और चालू खाते का प्रारूप और परिवर्तनशील पूंजी पद्धति में परिवर्तनशील पूंजी खाते के प्रारूप पर एक नजर डालें।
साझेदारों का पूंजी खाता अगर हम स्थायी पूंजी पद्धति से बनाते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इस फॉर्मेट में सबसे पहले डेबिट साइड में हम विवरण लिखेंगे और फिर जितने भी साझेदार हैं उनका हम कॉलम बना लेंगे। जैसे कि हम मान लेते हैं कि दो साझेदार हैं, ए और बी, और बिल्कुल वैसे ही हम क्रेडिट साइड में लिखेंगे, विवरण लिखेंगे और साथ में जितने भी साझेदार हैं उतना कॉलम हम बना लेंगे। जैसे कि हमने यहाँ पर ए और बी बना लिया है। यहाँ सबसे पहले हम साझेदारों के पूंजी खाते के डेबिट साइड में शेष लाया गया। अगर मान लीजिए उनका डेबिट शेष रहता है तो हम डेबिट साइड में लिख लेंगे, और अगर क्रेडिट शेष दिखाता है पूंजी खाता तो हम क्रेडिट साइड में जो भी प्रश्न में बैलेंस दिया होगा पूंजी खाते का वो हम यहाँ पर अलग-अलग साझेदारों के अलग-अलग पूंजी खाते में जो कॉलम अलग-अलग बना है उसमें हम उसकी प्रविष्टि कर देंगे और फिर जो भी टोटल अमाउंट है उसको हम डेबिट साइड में ट्रांसफर करके इस अकाउंट को क्लोज कर देंगे। क्योंकि हम स्थायी पूंजी पद्धति से बना रहे हैं पूंजी खाते को, तो यहाँ पर हम पूंजी खाते के साथ-साथ चालू खाता भी बनाएँगे और एक्स्ट्रा जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी साझेदारों से रिलेटेड या साझेदारी व्यवसाय संचालन से रिलेटेड, उन सबकी प्रविष्टि हम चालू खाते में करेंगे। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अगर किसी प्रकार का कोई पूंजी का प्रारंभिक शेष है तो उसको हम साझेदारों के पूंजी खाते के डेबिट साइड में लिखेंगे, अगर वो डेबिट शेष है तो, और क्रेडिट शेष है तो उसको हम चालू खाते के क्रेडिट साइड में लिखेंगे, शेष लाया गया। चाहे तो हम याद रखने के लिए ब्रैकेट में प्रारंभिक शेष भी लिख सकते हैं। उसके बाद क्योंकि जब साझेदार फर्म से आहरण करते हैं तो हमारी पंजी प्रविष्टि होती है यहाँ पर साझेदारों का पूंजी खाता डेबिट आहरण खाता से, लेकिन क्योंकि हम स्थायी पद्धति से यहाँ पर पूंजी खाता बना रहे हैं तो हम पूंजी में इसको ट्रांसफर ना करके चालू खाते में ट्रांसफर करेंगे और यही कारण है कि इसको हम साझेदारों के चालू खाते के डेबिट साइड में लिखेंगे आहरण खाता से, और जिस भी साझेदार के आहरण की राशि है उसके कॉलम में हम इसकी एंट्री कर देंगे। फिर हमने देखा था कि इसी आहरण पर कई बार ब्याज भी कैलकुलेट किया जाता है, तो अगर आहरण पर ब्याज की कैलकुलेशन की गई है तो उसको भी हम यहाँ पर डेबिट साइड में लिख देंगे, क्योंकि यहाँ हम इसकी पंजी प्रविष्टि करते हैं साझेदारों का पूंजी या चालू खाता डेबिट आहरण पर ब्याज खाता से। तो जिस भी साझेदार ने आहरण किया था और जिस भी साझेदार ने आहरण पर ब्याज दिया है, ब्याज की जो राशि है उसको हम उन साझेदारों के खाते में लिख देंगे।
और फिर हम यहाँ पर देख रहे हैं, अगर किसी भी प्रकार का कोई लाभ हानि है जिसका डेबिट बैलेंस होता है तो उसको हम साझेदारों के चालू खाते में जो भी अनुपात प्रश्न में निर्धारित किया गया है, उस अनुपात में बांटकर हम डेबिट साइड में इसको लिखेंगे। और अगर किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है कि किस अनुपात में बांटा जाए तो ऐसी कंडीशन में हम बराबर बराबर अनुपात में बांटकर इसकी प्रविष्टि चालू खाते के डेबिट साइड में कर देंगे। क्रेडिट साइड में हम देख रहे हैं कि अगर किसी साझेदार ने फर्म को अतिरिक्त पूंजी दी है तो पूंजी पर ब्याज की राशि की कैलकुलेशन करके हम उसको चालू खाते के क्रेडिट में लिखेंगे। क्योंकि जब पूंजी पर ब्याज की राशि दी जाती है तो उस कंडीशन में हम जनरल एंट्री यहाँ पर करेंगे, पूंजी पर ब्याज खाता डेबिट, पूंजी खाता या चालू खाता से। तो क्योंकि यहाँ पर हम चालू खाता बना रहे हैं, इसलिए हम चालू खाते के क्रेडिट साइड में लिखेंगे पूंजी पर ब्याज खाता को, और जिस भी साझेदार को ये राशि मिलेगी उस साझेदार की अकाउंट में हम एंट्री कर देंगे। वैसे ही अगर किसी साझेदार को कोई वेतन मिलता है या किसी साझेदार को कोई कमीशन मिलता है तो उसकी भी प्रविष्टि हम चालू खाते के क्रेडिट साइड में कर देंगे, क्योंकि ये दोनों ही मदें एक प्रकार से व्यय है व्यापार के लिए। इसकी प्रविष्टि हम करते हैं वेतन खाता डेबिट या फिर कमीशन खाता डेबिट चालू खाता से, तो इसलिए हम चालू खाते के क्रेडिट साइड में इसकी प्रविष्टि करेंगे। या फिर अगर परिवर्तनशील पूंजी पद्धति से हम इस अकाउंट को बनाएँगे तो फिर हम पूंजी खाते के डेबिट में इसकी एंट्री करेंगे। जब भी हम पूंजी खाता, चालू खाता या परिवर्तनशील पूंजी खाता बनाएँ, हमको ध्यान में रखना है कि हम कौन सा मेथड यूज कर रहे हैं। और यहाँ पे हम लास्ट में देख रहे हैं कि अगर फर्म को किसी प्रकार का लाभ हानि का कोई क्रेडिट बैलेंस या लाभ शो होता है तो उस कंडीशन में उसको हम या तो प्रश्न में दिए गए अनुपात में बांटेंगे, और अगर कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है तो उसको हम बराबर बराबर अनुपात में बांटकर चालू खाता या पूंजी खाते के क्रेडिट साइड में लाभ हानि खाते को इस नाम से जिस भी साझेदार को, जिन जिन साझेदारों को प्राप्त हो रही है उनके हिस्से में हम लिख देंगे। आ, ये खाते का प्रारूप यहाँ पर खत्म होता है। अब इसके बाद हम बैलेंस निकालेंगे। हम ये देखेंगे कि डेबिट बैलेंस यानी डेबिट टोटल क्या है और क्रेडिट टोटल क्या है, और शेष निकालने के पश्चात हम डेबिट या क्रेडिट साइड में जिस तरफ भी शेष आता है उसको लिखकर हम चालू खाता को यहाँ पर क्लोज कर देंगे।
यदि हम साझेदारों का पूंजी खाता परिवर्तनशील पूंजी पद्धति से बनाते हैं तो उसका प्रारूप इस प्रकार होगा। सबसे पहले हम प्रारंभिक पूंजी की राशि को पूंजी खाते में लिख देंगे, क्रेडिट साइड में शेष लाया गया और जितने भी साझेदार हैं उनके अकाउंट में हम उसको मेंशन करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या किसी साझेदार ने कोई आहरण किया है। अगर किया है तो उसको हम पूंजी खाते के डेबिट में लिखेंगे आहरण खाता से, और जिस साझेदार ने जितनी राशि का आहरण किया है उतनी राशि हम उसके अकाउंट में लिख देंगे। इसके बाद हम देखते हैं कि क्या आहरण की गई राशि पर कोई ब्याज लग रहा है। अगर आहरण की गई राशि पर ब्याज लगाया गया है तो उसको भी हम पूंजी खाते के डेबिट साइड में लिख देंगे आहरण पर ब्याज खाता से, और उसकी अमाउंट भी हम उस साझेदार के हिस्से में लिख देंगे जिसने आहरण किया था। अगर किसी साझेदार ने अतिरिक्त पूंजी लगाई है तो उसको प्राप्त होने वाले ब्याज की राशि को हम साझेदारों के पूंजी खाते के क्रेडिट साइड में लिख देंगे पूंजी पर ब्याज खाता को, और क्रेडिट साइड में हम इसकी प्रविष्टि कर देंगे। अगर किसी साझेदार को वेतन दिया गया है या किसी प्रकार का कोई कमीशन दिया गया है तो उसकी एंट्री भी हम पूंजी खाते के क्रेडिट साइड में वेतन खाते को और कमीशन खाते को इन मदों के अंतर्गत उसके अकाउंट में लिख देंगे। यहाँ हम देखेंगे कि क्या पहले से ही प्रश्न में कोई लाभ या हानि शेष दिया गया है। यदि दिया गया है तो हम उसकी प्रविष्टि भी कर देंगे। किसी प्रकार की अगर हानि है तो उस कंडीशन में हम यहाँ पर पूंजी खाते के डेबिट साइड में लिख देंगे लाभ हानि खाता से, और लाभ है तो हम क्रेडिट साइड में लिख देंगे लाभ हानि खाता को, और इसका वितरण उसी अनुपात में किया जाएगा जो अनुपात प्रश्न में दिया गया है। यदि कोई भी अनुपात नहीं दिया गया है तो हम बराबर अनुपात में लाभ हानि का विभाजन साझेदारों को कर देंगे। इसके बाद हम साझेदारों का पूंजी खाता बंद करेंगे और डेबिट के अमाउंट में से क्रेडिट के अमाउंट या जो भी ज्यादा है उसमें से हम कम अमाउंट माइनस करेंगे। जो भी बैलेंस आएगा, अगर वो क्रेडिट बैलेंस है तो यहाँ पर हम बैलेंस सीडी कैरी डाउन लिखकर क्लोज करेंगे, और अगर वो डेबिट बैलेंस है तो हम क्रेडिट साइड में शेष ले गया बैलेंस ब्रॉड डाउन लिखकर क्लोज कर देंगे।